आज की इस वीडियो में जानेंगे करवा चौथ के दिन आज हरियाणा के जिलों में आज चांद निकलने का समय क्या है। इससे पहले आप सभी माताओं बहनों को करवा चौथ की हार्दिक शुभकामनाएं। आपको बता दें, करवा चौथ का पर्व आज 20 अक्टूबर 2024 को रविवार के दिन मनाया जा रहा है और करवा चौथ हिंदू धर्म के सबसे महत्वपूर्ण त्योहारों में से एक है और आज कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को यह दिन मनाया जा रहा है। इस दिन विवाहित महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र और सुखी वैवाहिक जीवन को बनाए रखने के लिए निर्जला व्रत रखती हैं, जिसका पारण चांद निकलने पर किया जाता है। अब जान लेते हैं हरियाणा के सभी शहरों में आज चांद निकलने का समय क्या है। सिरसा में चांद निकलने का समय आठ बजकर एक मिनट पर, अम्बाला में चांद निकलने का समय है सात बजकर इक्यावन मिनट पर, हरियाणा के भिवानी जिले में आज चांद निकलेगा सात बजकर अट्ठावन मिनट पर, चरखी दादरी में आज चांद निकलने का समय है सात बजकर अट्ठावन मिनट पर, फरीदाबाद में आज चांद दिखाई देगा सात बजकर पचपन मिनट पर, फतेहाबाद में आज चांद निकलेगा सात बजकर उनसठ मिनट पर, गुरुग्राम में आज चांद निकलेगा सात बजकर छप्पन मिनट पर, हिसार में आज चांद निकलेगा सात बजकर उनसठ मिनट पर, झज्जर में आज चांद निकलेगा सात बजकर सत्तावन मिनट पर, जींद में आज चांद निकलेगा सात बजकर छप्पन मिनट पर, कैथल में आज चांद निकलेगा सात बजकर छप्पन मिनट पर, करनाल में आज चांद निकलेगा सात बजकर बावन मिनट पर, कुरुक्षेत्र में आज चांद निकलेगा सात बजकर सत्तावन मिनट पर, महेंद्रगढ़ में आज चांद निकलेगा आठ बजे, पलवल में आज चांद निकलेगा सात बजकर पचपन मिनट पर, पंचकूला में आज चांद निकलने का समय है सात बजकर पचास मिनट पर, पानीपत में आज चांद निकलने का समय है सात बजकर तिरपन मिनट पर, रेवाड़ी में आज चांद निकलने का समय है सात बजकर अट्ठावन मिनट पर, रोहतक में आज चांद निकलने का समय है सात बजकर छप्पन मिनट पर, सोनीपत में आज चांद निकलेगा सात बजकर चौपन मिनट पर, यमुनानगर में आज चांद निकलने का समय है सात बजकर पचास मिनट पर। अब जान लेते हैं करवा चौथ का सबसे जरूरी और विशेष नियम क्या है। आपको बता दें, करवा चौथ के दिन विधि विधान के साथ पूजा करने के बाद रात्रि में चंद्रदेव की पूजा और उन्हें अर्घ्य जरूर दें। साथ ही करवा चौथ की कथा सुनने के साथ ही भगवान शिव, माता पार्वती, कार्तिकेय और गणेश जी की पूजा भी जरूर करनी चाहिए। इससे आपका वैवाहिक जीवन खुशहाल रहता है और आप जीवन में तरक्की करते हैं।